बिहार में बढ़ रहे चुनावी सरगर्मी के बीच गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे अपने भागलपुर banka जिला के दौरे के क्रम में Barahat प्रखंड के panjwara और लखपुरा गांव पहुंचे और लखपुरा में आयोजित जनसंपर्क अभियान में उन्होंने ग्रामीणों को संबोधित करते हुए कहा कि वे भले ही गोड्डा के सांसद हैं, लेकिन गुरुधाम Bounsi से उन्हें और उनके परिवार को विशेष लगाव है। सांसद ने कहा कि मंदार पर्वत की ख्याति विश्व प्रसिद्ध है और इसके पर्यटक स्थल के रूप में विकसित होने की अपार संभावनाएं हैं। उन्होंने कहा कि गोड्डा में बन रही नई रेल लाइन का panjwara से होकर वे Barahat तक जोड़ने के लिए प्रयासरत हैं। साथ ही उन्होंने विकास के लिए आगामी विधानसभा चुनाव में एनडीए के उम्मीदवारों को ही समर्थन देने की अपील लोगों से की। इससे पूर्व सांसद ने panjwara काली और लखपुरा काली स्थान दोनों मंदिर पहुंचकर मां काली का आशीर्वाद लिया। मौके पर भाजपा के जिला अध्यक्ष विकास सिंह, उपाध्यक्ष राजीव लोचन मिश्रा, पीरपैंती के पूर्व विधायक अमन पासवान, युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष रंजीत यादव, भाजपा प्रखंड अध्यक्ष सुभाष शाह, भाजपा नेता रासमोहन ठाकुर सहित सैकड़ों कार्यकर्ता मौजूद रहे। कार्यक्रम का संचालन निरोज झा ने किया। नक्सल प्रभावित एवं पिछड़ा क्षेत्र Belhar प्रखंड को कृषि के माध्यम से मधुमक्खी पालन एवं लेमन ग्रास की खेती को आगे बढ़ाने के लिए जिलाधिकारी सुहर्ष भगत ने गुरुवार को Belhar एग्रो किसान उत्पादक कंपनी एवं Hariom bee box and honey industry के कार्यालय का उद्घाटन फीता काटकर किया। वहीं इस मौके पर उन्होंने प्रवासी मजदूरों के द्वारा मधुमक्खी पालन के लिए बनाए जा रहे बक्सा के बारे में विस्तार से जानकारी ली। साथ ही मधुमक्खी पालन के लिए रानी मक्खी तैयार करने के बारे में भी जानकारी ली। वहीं मधुमक्खी पालन कर रहे किसान प्रसन्नजीत कुमार, प्रवीण कुमार, राजकुमार, कैलू मंडल एवं प्रणय कुमार से भी मिलकर जानकारियां ली गई। वहीं कृषि विभाग के कर्मी ने बताया कि पच्चीस हजार मधुमक्खी पालन के बक्से का वितरण इच्छुक किसानों को प्रशिक्षण दिलाकर अनुदानित दर पर किया जाएगा। banka जिला के Belhar प्रखंड को मधुमक्खी पालन के लिए चयन किया गया है। वहीं उसके साथ ही लेमन ग्रास के लिए Belhar को कॉरिडोर सेंटर बनाने में तेलियाकुड़ी पंचायत अंतर्गत सुरहाई गांव में लेमन ग्रास की खेती प्रारंभ की गई है, जिसे देखने के लिए भी जिलाधिकारी पहुंचकर किसान दिवाकर कुमार, दिनेश चौधरी, चंदेश्वरी सिंह, केलू मंडल आदि से मिलकर जानकारियां ली। वहीं इस मौके पर जिला कोषागार पदाधिकारी नवल किशोर यादव, जिला कृषि पदाधिकारी विष्णु देवरंजन, जिला उद्यान पदाधिकारी डॉक्टर अमृता कुमारी, सहायक निदेशक कृषि अभियंत्रण मंटू कुमार, सहायक निदेशक भूमि संरक्षण संजय शर्मा के अलावा बीडीओ मनोज कुमार मुर्मू, सीओ नरेंद्र प्रसाद, कृषि पदाधिकारी रजनीश कुमार, गिरायु थाना प्रभारी विनोद कुमार आदि उपस्थित थे। banka थाना क्षेत्र के छत्रपाल पंचायत के मुरली गांव में कोचिंग संचालक धन्नो यादव को अपराधियों ने बम मारकर जख्मी कर दिया।
जानकारी के अनुसार धन्नो रोज की तरह कोचिंग से लौटकर अपने घर मुरली गांव गया, जहां देर शाम शौच के लिए घर से निकला था, जहां पहले से घात लगाए अपराधियों ने बम मारकर बुरी तरह जख्मी कर दिया। बम के हमले से धन्नो का बायां हाथ उड़ गया। धन्नो के पिता मखुनी यादव ने बताया कि उसकी किसी से दुश्मनी नहीं थी। वहीं धन्नो ककवारा दुधिया तरी मोड़ पर ट्यूशन पढ़ाने का काम करता था। धन्नो पर हुए बम से हमले के बाद आनन फानन में इलाज के लिए banka सदर अस्पताल लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार कर चिकित्सकों ने बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायागंज रेफर कर दिया। थानाध्यक्ष सुबोध कुमार राव ने बताया कि बम के हमले में एक युवक जख्मी हुआ है, पुलिस मामले की जांच कर रही है।
या ऐसे पढ़ा के अपना कोचिंग चला के जा रहा था, घर गया, घर से लेटरिन गया, नहर के किनारे वहीं पे बदमाश ने बम फेंक दिया उनको, तो हाथ हाथ से रोकने के खाई से उसका हाथ में लग गया।
banka जिला के amarpur शहर के गोला चौक के समीप सीनियर चौकीदार महेंद्र यादव अपने एक अन्य सहयोगी पुलिसकर्मियों के साथ एक बाइक तेरह लीटर देसी शराब के साथ एक युवक को गिरफ्तार करते हुए थाना परिसर लाई। गिरफ्तार युवक शहर के वार्ड नंबर चौदह मोहम्मदपुर गांव निवासी रविंद्र यादव का पुत्र बमबम यादव बताया गया। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने बताया कि चौकीदारों एवं पुलिस कर्मियों को शहर के चौक चौराहों पर सख्ती से ड्यूटी करते हुए असामाजिक तत्वों पर नजर बनाए रखने की सख्त निर्देश दिए गए हैं। इसी क्रम में गुरुवार के दिन शहर के गोला चौक पर एक बाइक को रोककर तलाशी ली गई, जिसमें दो छोटे बोरे में रखे तेरह लीटर देसी शराब बरामद किया गया। मौके पर बाइक समेत तस्कर को गिरफ्तार कर थाना परिसर लाया गया। थाना अध्यक्ष ने बताया कि गिरफ्तार युवक पर उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई की जा रही है। अवैध खनन पर लगाम लगाने के उद्देश्य से amarpur थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय के नेतृत्व में अवैध घाटों पर किए जा रहे छापेमारी अभियान के तहत गुरुवार की रात्रि जेठोर जमुआ गांव के समीप बालू लदी दो पिकअप वाहन को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। मामले को लेकर थानाध्यक्ष ने बताया कि अवैध बालू घाटों पर छापेमारी अभियान के तहत बालू लदी पिकअप को रोकने का इशारा किया, लेकिन दोनों पिकअप के चालक पुलिस वाहन को देखकर अंधेरे का फायदा उठाकर वाहन छोड़कर फरार हो गए। वाहन की तलाशी के दौरान दोनों वाहनों में बालू लदी थी। दोनों वाहनों को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। जब्त वाहनों के संबंध में खनन पदाधिकारी को सूचना देते हुए कार्रवाई की जा रही है। उधर दूसरी तरफ पुलिस के द्वारा अवैध घाटों पर लगातार किए जा रहे छापेमारी अभियान से बालू माफियाओं में साफ तौर पर हड़कंप देखी जा रही है। Rajoun थाना क्षेत्र की पुनसिया बस्ती के रहने वाले अरुण शाह और पत्नी संजू देवी को धारदार हथियार डबिया से बार करके बुरी तरह से लहूलुहान कर दिया। घटना की जानकारी Rajoun पुलिस को देते हुए परिजन दोनों घायलों को लेकर Rajoun स्वास्थ्य केंद्र पहुंची। गर्दन और कलाई एवं शरीर के अन्य हिस्सों पर हुए बार की वजह से उनके शरीर से काफी रक्तस्राव हो गया था और जख्म भी काफी गहरा था। जहां डॉक्टर ललन सिंह ने उपचार करने के बाद अरुण शाह की गंभीर स्थिति को देखते हुए आनन फानन में भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार गुरुवार सुबह पुनसिया बस्ती निवासी अरुण शाह अपने घर में लकड़ी काट रहा था। इतने में उक्त गांव के विनय शाह अपने हाथ में डभिया लेकर आया और बोलने लगा, यह मेरा लकड़ी है। इतने में विवाद बढ़ गया और विनय नामक व्यक्ति ने तेज धारदार हथियार डभिया से मेरे ऊपर वार करते हुए लहूलुहान कर दिया। इसी को देखते हुए मेरी पत्नी संजू देवी जब विवाद को छुड़ाने के लिए आई तो उसे भी मारकर जख्मी कर दिया। इस संदर्भ में Rajoun थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी ने बताया कि उक्त घटना के मामले में छापेमारी कर आरोपित विनय शाह को गिरफ्तार कर banka जेल भेज दिया गया है। banka जिला के Bounsi प्रखंड अंतर्गत कैरी गांव में गुरुवार देर शाम सीएसपी संचालक को गोली मार दी गई। साथ ही साथ बदमाशों ने दो लाख अस्सी हजार रुपये भी लूट लिए। घायल अवस्था में सीएसपी संचालक राकेश मिश्रा को स्थानीय लोगों ने आनन फानन में Bounsi रेफरल अस्पताल पहुंचाया, जहां हालत को देखते हुए उपस्थित डॉक्टरों ने उसे मायागंज रेफर कर दिया। बताया जाता है कि सीएसपी संचालक की हालत काफी नाजुक बनी हुई है। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार सीएसपी संचालक Bounsi के स्टेट बैंक के शाखा से पैसे निकालकर अपने घर जा रहा था। ऊपरी कैरी गांव के पहले नदी पर बने पुल के पास पहले से घात लगाए बदमाशों ने रुपया छीनने का प्रयास किया। विरोध करने पर बदमाशों ने गोली मार दी। गोली सीएसपी संचालक के बाएं तरफ सीने में लगी है। रुपयों से भरा बैग लेकर अपराधी श्याम बाजार की तरफ भाग निकले। गोली की आवाज सुनकर लोग घटनास्थल की ओर दौड़ पड़े और फिर घायल अवस्था में पड़े सीएसपी संचालक को वाहन से उठाकर Bounsi रेफरल अस्पताल ले गए, जहां पर प्राथमिक उपचार के बाद अविलंब मायागंज भागलपुर रेफर कर दिया गया।